nagpur शहर के कई विभागों में महावितरण द्वारा संचालित कार्यों में हो रहे भ्रष्टाचार के खिलाफ शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे गुट द्वारा जिला प्रमुख शरद सरोदे के नेतृत्व में महावितरण महाराष्ट्र राज्य विद्युत वितरण कंपनी मर्यादित के कार्यालय में मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के को ज्ञापन सौंपा गया। इस समय युवा सेना के कार्यकर्ता बड़ी मात्रा में मौजूद थे। दरअसल शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे के जिला प्रमुख शरद सरोदे ने आरोप लगाया है कि महावितरण द्वारा कलमना में लगाया गया केबल कनिष्ठ दर्जे का होने के कारण स्थानीय निवासियों की जिंदगी पर प्रश्न चिन्ह उपस्थित हो रहा है। साथ ही साथ महावितरण में निजी उद्यमों को सरकार के पैसों से डीपी उपलब्ध कराई जा रही है, जहां की स्थानीय जनता पर अत्याचार हो रहा है। इस वक्त कई मुद्दों को उजागर करते हुए शरद सरोदे ने जल्द से जल्द दोषियों पर कार्रवाई करने की मांग की, अन्यथा शिवसेना उद्धव बाला साहेब ठाकरे पार्टी द्वारा तीव्र आंदोलन का इशारा भी इस वक्त सरोदे ने दिया।
ये जो विद्युत मंडल है ये सोया हुआ है और इनमें जो भ्रष्टाचार चालू है और बड़े पैमाने पे जो पूर्व nagpur है, उत्तर nagpur है, वहाँ एक भ्रष्टाचार चालू है। वही भ्रष्टाचार से अवगत कराने के लिए अभियंता को हम आए थे। जैसे कि पूर्व nagpur में नीरज भोला प्रसाद, ये एक बता रहा हूँ, बाकी पूरी फाइल है हमारे पास माहिती के अधिकार की। उसका एक कारखाना है पवन गांव में, जिसमें डीपी लगी है 11 लाख कुछ रुपए की, 12 लाख की डीपी लगी हुई है। परंतु वो डीपी इन लोगों के साठ घाट से जो 12 लाख लगने वाले 6 लाख रुपए में 6 लाख लेके गवर्नमेंट के पैसे से वो डीपी लगाई गई। तो वही हमारा इनको कहना था कि गवर्नमेंट का पैसा आप निजी कारखाने वाले को डीपी क्यों दे रहे लगा के, क्योंकि अगर आज हम एक मीटर लेने जाते हैं तो हमारे को जो वायर, सर्विस वायर बोलते हैं, ये भी हम खरीदते हैं, मीटर भी खरीदते हैं, और एक पैसे वाले जो कारखाने खोलते हैं तो क्या उनको सब सुस्त है ना फुकट में ही देने का और आम नागरिकों को पैसों में देने का, तो ये चलेगा नहीं। तो उन्होंने कहा कि इस पे कार्रवाई करेंगे। दूसरा विषय ये है, कड़मना परिसर में बंच केबल जो 11 केबी के रहते हैं वो डाले गए थे, उसमें करोड़ों का भ्रष्टाचार है, करोड़ों रुपए का केबल है, 5 किलोमीटर का केबल, जिसके एक फुटेज हमने इनको दी है, पत्र फोटो निकाल के दिए अभियंता को, उन्होंने बोले उसमें इंक्वायरी करेंगे। केबल डालने के बाद 6-5 महीने में वो केबल खराब हो गया, करोड़ों रुपए का। फिर से वो केबल खराब, आज भी केबल खराब वाला उतारा नहीं गया और जो पुरानी लाइन थी वहीं पे तार जोड़ा गया और उससे एक बच्चे का मृत्यु हुआ है वहां पे, गौरव यादव वो बच्चे का नाम है। और तीसरा मुद्दा यह है, डीपीसी फंड में से पर्सनल कारखानों को जो ये लोग प्रोवाइड कर रहे हैं ट्रांसफार्मर, वो सब गलत है। यानी गवर्नमेंट के पैसों से आमदार की निधि, खासदार की निधि बोलते जो निधि मिलती है गवर्नमेंट के तरफ से, अगर उन पैसों से तुम कारखाने वालों को डीपी लगा के दे रहे हो और ये कर रहे हो तो वो गलत है ना। वो फंड क्यों दिया जाता है? आम जनता के इसके लिए, सहायता के लिए। लेकिन उससे तो ये तो पैसे वालों की सहायता कर रहे हैं, और कौन कर रहा है? विद्युत मंडल उसकी सहायता कर रहा है। जैसे आप देख रहे होंगे शांतिनगर में बड़ी बड़ी फ्लैट स्कीम है, फ्लैट स्कीम में डायरेक्ट मीटर लगे हुए हैं, ना वहां पे ट्रांसफार्मर लग रहा ना कुछ लग रहा। डायरेक्ट मीटर लगने के कारण जो एरिया है, जो परिसर है शांतिनगर का, कभी कभी लोड ज्यादा हो जाता है, अपने आप शॉर्ट सर्किट होता है, बहुत से उससे अपघात होने के चांसेस है। इन्हीं के नियम के अनुसार पहले अगर कोई बड़ी फ्लैट स्कीम है, जितनी भी फ्लैट स्कीम बनी हुई है, हमारा युवा सेना ने सर्वे की है, वो फ्लैट स्कीम में डायरेक्ट मीटर लगाए गए, 4-4 मजली 5-5 मजली फ्लैट स्कीम है, जबकि नियम अनुसार इन लोगों ने वहां पे ट्रांसफार्मर लगाना चाहिए, जो भी बिल्डर है उससे वो खर्चा लेना चाहिए और उसके बाद ट्रांसफार्मर लगाना चाहिए, और ट्रांसफार्मर लगाने के बाद फिर मीटर प्रोवाइड करना चाहिए। लेकिन ये दलालों ने भ्रष्टाचार मचाया हुआ है। इनके जो MSEB के बाहर में जितने भी दलाल लोग बैठे रहते हैं, वो तो कोई गवर्नमेंट कर्मचारी नहीं है, लेकिन दलालों की इन्होंने फौज पाल के रखी हुई है, भ्रष्टाचारों की फौज पाल के रखी है।
कैमरा पर्सन अजित कुंवर के साथ मनीष टिमरी की रिपोर्ट।